विरासत में आपको राजनीति मिली है सर, लेकिन जो आप अपने प्रोफेशन के बारे में बता रहे हैं ना, मुझे नहीं लगता कि आप उस समय राजनीति में इंटरेस्टेड थे।
नहीं, देखिए मैं आपको एकदम सच्चाई बता रहा हूँ, मुझे राजनीति से बहुत लेना देना नहीं था। मैं
अपने काम से काम रखते,
काम से काम रखता था।
बात करते हैं सर आपके अभी जो हार हुई है उस पर कहाँ चूक हो गई?
देखिए, चूक तो हुई है, ये कंफर्म है, तभी तो हारे हैं। और चूक ऐसा नहीं है कि कोई एक रीजन है, चूक ऐसा है कि जो हमको समझ में आ रहा है कि हर रीजन में, हर क्षेत्र में अलग-अलग कारण ने काम किया है।
कॉन्फिडेंस और ओवर कॉन्फिडेंस के बीच का जो अंतर है, क्या इसे भांप नहीं पाई कांग्रेस, या फिर भीतर खाने ही एंटी इनकम्बेंसी चल रही इसको भांप नहीं पाई?
नहीं, देखिए, अगर एंटी इनकम्बेंसी नहीं था बोलेंगे तो, तो ये रिजल्ट नहीं आता। एंटी इनकम्बेंसी था और इन कमियों को मानना जरूरी है, तभी सुधार हो सकता है।
भारतीय जनता पार्टी पहले ही अगस्त में 21 उम्मीदवारों की सूची लाई, आप लोग पहली सूची लाने में इतनी देरी कर दी कि अभी पितर पक्ष चल रहा है या शुभ समय होता है नवरात्रि के समय में, ये इस बीच में आप लोगों के साथ तो खेल नहीं हो गए।
कहीं ना कहीं हमारी तैयारी में कुछ कमजोरी थी, इस बात को मानने में कोई हर्ज नहीं है।
क्या आप मानते हैं कि कर्ज माफ़ी का जो वादा आप लोगों ने किया उसके कारण जो 35 सीटें आई वो आई नहीं, तो इससे भी ज़्यादा दुर्गति होने वाली थी?
नहीं, इतनी बुरी स्थिति नहीं थी, इतनी बुरी स्थिति नहीं थी। आपको ज़रूर ऐसा लग रहा होगा, लेकिन ऐसी स्थिति नहीं थी।
चुनाव के समय में ही कुछ नेता ये कह रहे थे कि बहुत से सीटों पर कमज़ोर प्रत्याशी जानबूझकर उतारे गए हैं कांग्रेस पार्टी को हराने के लिए और बीजेपी को फ़ायदा दिलाने के लिए, और उसके बाद में जब रिज़ल्ट आया तो बातें फिर से एक बार लोगों के मन में चलने लगी कि सच में ऐसा हुआ, सरगुजा संभाग के सभी सीट हार गए आप लोग।
त्रुटियां हो सकती हैं, समझ का फ़र्क हो सकता है, लेकिन किसी की नीयत ऐसी नहीं थी कि कांग्रेस को हार जाए इसलिए।
चुनाव के अब रिज़ल्ट आ चुके हैं, भले ही कांग्रेस हार गई लेकिन यहाँ के नेता अब इस्तीफा देते जा रहे हैं, क्यों ऐसा?
आ, कुछ नेताएं ने इस्तीफा दिया है और वो एक टाइम बीइंग का ऐसा फ़र्क है, वो ठीक हो कर लेंगे उनसे बात करके।
और ये जो आपके शादी हुई सर, उसके कुछ दिन बाद ही, ज़्यादा दिन का फ़र्क नहीं था, इतना बड़ा घर में एक सुखद वातावरण था, फिर इतना बड़ा इंसिडेंस हो जाना परिवर्तन यात्रा में झीरम घाटी का वो हमला, आप भावुक हो गए थे सर। आज भी तकलीफ होती है भाई को खोना, पिता को खोना।
पिताजी को खोना और साथ ही साथ बड़े भाई को खोना शायद बहुत बहुत तकलीफजनक था उस समय।
ये पहला इंटरव्यू है सर हमारे यहाँ जो अभी तक हमने इतने लोगों का इंटरव्यू किया है, उसमें जो बातें बताती है, आप जो बातें बता रहे हैं बहुत भावुक करने वाला। हमारे प्रोड्यूसर सर भी रो रहे हैं इसको आज के आपके जो चीज़ें हैं उसको सुनकर आप भी भावुक हुए, हम भी भावुक हो रहे हैं। और उम्मीद यही है कि कम से कम चीज़ें सामने आए और जो लोग आस में बैठे हैं, जिन जिन्होंने अपने घर के दिए खोए हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं TNR news का खास कार्यक्रम सवाल जो आपका है और मैं हूं आपके साथ में राकेश निर्मलकर। हम लगातार आप लोगों को राजनीतिक लोगों से मिला रहे हैं, विधायकों से मिला रहे हैं, चाहे मंत्रियों से भी मिला रहे हैं। और इसी क्रम में हम इस समय मौजूद हैं छत्तीसगढ़ के एक बहुत युवा नेता, पूर्व में मंत्री भी रहे हैं कांग्रेस पार्टी के समय में, खरसिया से अभी वर्तमान में विधायक हैं। आप इन भूमिकाओं से समझ ही चुके होंगे कि मैं किन की बात कर रहा हूँ। आज हमारे साथ हैं Umesh Patel जी। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी धन्यवाद।
कैसे हैं आप?
एकदम ठीक,
बहुत बढ़िया लग रहे हैं। चलिए, राजनीति में होता रहता है सर, उथल पुथल होती रहती है, आप उस चीज़ से अभी गुजर क्या हैं, लेकिन फिर भी आज पहली बार आप हमारे चैनल के साथ जुड़े हैं। चूँकि हमारा हमेशा से दिलचस्पी रहा है राजनीतिक लोगों के जीवन के बारे में, हम जानना चाहते हैं कि कैसे वो राज-, राजनीति में आए, पहले कैसे थे, और आपकी स्थिति तो सभी जानते हैं, लेकिन फिर भी अपने जीवन के बारे में थोड़ा सा संक्षेप में ही सही सार दे दीजिए ताकि हम अपने दर्शकों तक पहुंचा सकें। सर,
नहीं, मेरी अब स्कूलिंग मेरे गांव में हुई है, नंदेली में।
नंदेली में
फिर पिताजी जब मंत्री बन गए, भोपाल में हुई मेरी कुछ स्कूलिंग। उसके बाद मैं इंजीनियरिंग का जो प्री इंट्रेंस टेस्ट होता है उसको जब अच्छे नंबर आ गए तो मुझे बीआईटी दुर्ग मिला यहीं से। और उस समय बीआईटी दुर्ग में मैंने आईटी से इंजीनियरिंग की। और इंजीनियरिंग के बाद जॉब ऑफर्स थे हमारे पास, तो मैंने कुछ समय तक नौकरी की एज अ आईटी इंजीनियर।
किस कंपनी में किया?
ये कैनवे में कुछ समय किया, फिर वो मर्जर हो गया कैपजेमिनी के साथ। फिर कैपजेमिनी के बाद हम लोग यूएस में जॉब किए, एचएसबीसी में एज अ कंसल्टेंट वहाँ काम किया। फिर वहाँ से हम लोग यहाँ बेंगलोर में मैं कुछ समय रहा, अट्रा करके कंपनी थी। और उसके बाद मेरी शादी हुई और शादी होने के बाद एक हफ्ते के अंदर में एक घटना हो गई जिसमें मेरे पिताजी और बड़े भाई दोनों नहीं रहे। और उसी के बाद फिर मैंने अपनी जो कंसल्टेंट की नौकरी थी उसको छोड़ा और माँ और भाभी मेरी पत्नी के साथ नंदेली में ही रहने लग गए, मेरे गांव में। और जब चुनाव आया उसके बाद तो उसमें कांग्रेस पार्टी ने टिकट मुझे दिया, मैं पहली बार विधायक बन के आया और वहीं से फिर ये सफ़र, इधर के सफ़र को तो आप जानते होंगे।
विरासत में आपको राजनीति मिली है सर, लेकिन जो आप अपने प्रोफेशन के बारे में बता रहे हैं ना, मुझे नहीं लगता कि आप उस समय राजनीति में इंटरेस्टेड थे।
नहीं, देखिए मैं आपको एकदम सच्चाई बता रहा हूँ, मुझे राजनीति से बहुत लेना देना नहीं था। मैं आ, अपने काम से काम रखता था और मैं अपने आ, अपने जीवन में उलझा रहता था।
अपने काम से काम रख
मुझे बहुत ज़्यादा इसके बारे में, हाँ, लेकिन मेरे बड़े भाई जो थे आ, उनको राजनीति, जी दिनेश पटेल जी को, उनको राजनीति में इंटरेस्ट था और वो पिताजी के सहयोगी के रूप में साथ में काम कर रहे थे।
दिनेश पटेल जी,
और कभी मेरी ज़रूरत पड़ी नहीं, घर का छोटा था तो और किसी तरह की जवाबदारी थी नहीं आ, मेरे ऊपर। और आ, जब जवाबदारी आई तो सारी जवाबदारी एक साथ आ गई। तो मुझे किसी ने पूछा एक समय कि आ, तुम्हारे ऊपर इतनी जवाबदारी आ गई एक साथ, कैसे मैनेज किए? तो मैंने कहा कि हर आदमी का एक कोटा रहता है जीवन में, भगवान वो कोटा सेट करता है कि तुम इतना आ, बिना जिम्मेदारी के अकेले, कोई किसी तरह की जिम्मेदारी नहीं, इतना जीवन जियोगे, इतना जीवन तुम आ, पूरी तरीके से जवाबदारी के साथ जियोगे। तो मैंने अपना कोटा शुरू में ही ख़त्म कर लिया और इधर की पूरी जी, जो जीवन है, मुझे ऐसा लगता है कि जवाबदारियों से भरा रहेगा।
ये जो दार्शनिक बात किसने की आपसे, जो आप जिम्मेदारी वाली बात बता रहे हैं?
मुझे किसी ने, एक डॉक्टर साहब हैं अपने रायगढ़ के ही, उन्होंने कहा कि तुम्हारे ऊपर अचानक से इतनी सारी जवाबदारी आ गई। तो मैंने उनसे कहा कि ऐसे ही कि अपना कोटा मैं ख़त्म कर चुका हूँ, क्योंकि एक फ्री बर्ड की तरह मैं रहा, किसी तरह का कोई चिंताएं नहीं थी, न घर को लेकर चिंता थी, न किसी नहीं। तो अचानक से वो फिर जवाबदारी एक साथ आई।
और ये जो आपके शादी हुई सर, उसके कुछ दिन बाद ही, ज़्यादा दिन का फ़र्क नहीं था, इतना बड़ा घर में एक सुखद वातावरण था, फिर इतना बड़ा इंसिडेंस हो जाना, परिवर्तन यात्रा में झीरम घाटी का वो हमला, कितना मन को कचोटता है।
देखिए, पिता और बड़े भाई को एक साथ खोना बहुत बहुत मुश्किल समय था वो। परिवार को संभालना और परिवार के साथ शादी नहीं हुई थी, पत्नी की नई जिम्मेदारी, फिर माँ की नई जिम्मेदारी, फिर भाभी की जिम्मेदारी, ये सब एक साथ मुझे लगता है मैं टूट गया रहता। मुझे ऐसा लगता है कि मैं टूट गया रहता, लेकिन जब ये घटना हुई और शुरू में तो हमको यही लगा कि नक्सलियों ने किडनैप किया है, हमको यही लगा शुरू में कि नक्सलियों ने किडनैप किया है। और हम लोग, माँ और मैं, रायपुर आए रात को ट्रैवल करके, और मॉर्निंग में फिर हमको समझ में आया कि आ, वो दोनों नहीं रहे। और माँ को जब पता चला तो वो बेहोश हो गई, और मुझे लगता है कि वहीं से मुझे ऐसा लगा कि मैं अब टूट नहीं सकता, क्योंकि अब पूरे परिवार की जिम्मेदारी मेरे ऊपर है, इसलिए मैं टूट नहीं सकता। ये ये जो अंदर से जो बात मेरे पहुंची, शायद उसने मुझे टूटने से बचाया।
लेकिन फिर भी दस साल हो गए, अब रिपोर्ट अभी तक नहीं आ पाई। आज सरकार बनते ही अब घोषणा कर दिए गए कि अब इसकी जांच होगी। क्या कमी रह गई?
देखिए क्या हुआ, कांग्रेस की सरकार बनी, मैं थोड़ा सा क्रोनोलॉजी समझा देता हूँ। पिछले पाँच साल में अनफॉर्चुनेटली दुर्भाग्यजनक रहा कि हम लोग कोर्ट में ही घूमते रह गए। सबसे पहले एनआईए ने अपना क्लोजर रिपोर्ट दे दिया। एनआईए के क्लोजर रिपोर्ट में कि घटना कैसे हुई, घटना कब हुई, घटना कितने बजे हुई, इसी के बारे में था। ये नहीं था कि घटना के पीछे कौन था। तो हम लोग उस विषय पे संतुष्ट नहीं थे, तो हमने राज्य सरकार से कहा कि भाई इस पे आप जांच कराइए। तो उन्होंने एसआईटी की गठन की। एसआईटी की गठन जब हुई तो उन्होंने एनआईए से डॉक्यूमेंट मांगी कि आपने जो जांच किया है उसकी कॉपी हमें दे दीजिए, हम वहां से जांच शुरू करेंगे अपना। एनआईए ने कहा कि हम ये ये नहीं दे सकते। फिर हुआ ये कि एसआईटी ने अपने तरीके से अपने बिंदु बनाए कि हम इस इस पॉइंट पे जांच करेंगे और जांच शुरू कर दिया। एनआईए ने ये कहा कि हम जांच चूंकि एनआईए कर चुका है इसलिए अब आप लोकल पुलिस जांच नहीं कर सकती इसका। तो वो कोर्ट पे गए, कोर्ट में आ, उन्हें जीत मिल गई कि लोकल पुलिस जांच नहीं कर सकती। अब फिर से हाथ बंद गए। हम हाई कोर्ट गए इस विषय को चैलेंज करने के लिए। वहाँ लंबी पेशी चली, लंबी पेशी चली, हाई कोर्ट ने भी कहा कि लोकल पुलिस जांच नहीं कर सकती। फिर हम लोग इस विषय को सुप्रीम कोर्ट लेके गए। सुप्रीम कोर्ट लेके गए। सुप्रीम कोर्ट में ये हुआ कि सारी बातें हुई, पेशी लंबा चला। उसका जो आदेश आया वो 21 नवंबर को आया।
सत्रह नवंबर को वोटिंग हुआ, इक्कीस नवंबर को आया। फिर से हमारी आशाएं बढ़ गई कि चलो अब अब सारे रुकावट थी वो ख़त्म हो गई, अब जांच हो जाएगा। फिर से दुर्भाग्यजनक ये कि तीन तारीख को जब रिजल्ट आया तो सरकार ही बदल गई थी। तो ये बहुत अनफॉर्चुनेट रहा आ, आ, इसमें आ, कि जांच हुई नहीं। और आ, मैंने इसीलिए नए जब मुख्यमंत्री बने तो उनसे भी अपील की कि इसको आप राजनीति से ऊपर उठकर इसकी जांच करा।
जी, लेकिन फिर भी सर दो दो सदस्य को खोना, पिता को खोना, भाई को खोना बहुत बड़ा दर्दनाक होता है। और आज भी आप न्याय के लिए कम से कम देखते होंगे आईने में अपने चेहरे को तो लगता होगा कि अभी तक हमें न्याय नहीं मिल पाया।
तकलीफजनक है वो, तकलीफ होती है
जी, घर में बोलते हैं माता जी कि कब ये रिपोर्ट आएगी, कैसा हो।
बिल्कुल।
राजनीतिक विश्लेषक बहुत से ये कहते हैं कि अगर आज अगर नंद नंद कुमार पटेल जी जीवित होते तो शायद दो हज़ार जो चुनाव हुआ 2018 में और उसमें जो जीत मिली, शायद उस समय के मुख्यमंत्री वो बनते। इस कितना इत्तेफाक रखते हैं इस बात से?
मैं तो ये कहूँगा कि 2013 में जब चुनाव हुआ तो उसी समय वो मुख्यमंत्री बन गए रहते, मुझे ऐसा लगता है।
लेकिन जो सहानुभूति आनी चाहिए थी कांग्रेस के प्रति उस समय दिखा नहीं सर। भले वोटों का अंतर ज़्यादा, सीटें फ़र्क नहीं थे, लेकिन फिर भी उसमें जिस तरह से हुआ था वो हादसा, तो पूरी पूरी संभावनाएं थी कि कांग्रेस पार्टी आ जाती, लेकिन ऐसा हुआ नहीं।
अब वो उस समय अगर, मैं तो यही कहता हूँ कि अगर वो रहते तो चुनाव का रिजल्ट कुछ और होता, चुनाव का रिजल्ट कुछ और होता।
आप भावुक हो गए थे सर, आज भी तकलीफ होती है भाई को खोना, पिता को खोना।
बहुत ज़्यादा तकलीफजनक है क्योंकि पिताजी का समय हमको कम मिला है, मैं ऑनेस्टली बता रहा हूँ आपको। लेकिन जो मेरे बड़े भाई थे वो पिताजी के सारे रोल पे वो रहते थे और हम लोगों को क्या करना है क्या नहीं करना है ये सारी चीज़ें, मतलब वो पिता तुल्य थे मेरे बड़े भाई। और पिताजी को खोना और साथ ही साथ बड़े भाई को खोना शायद बहुत बहुत तकलीफजनक था।
ये पहला इंटरव्यू है सर हमारे यहाँ जो अभी तक हमने इतने लोगों का इंटरव्यू किया है, उसमें जो बातें बताती है, आप जो बातें बता रहे हैं बहुत भावुक करने वाला। हमारे प्रोड्यूसर सर भी रो रहे हैं इसको, आज के आपके जो चीज़ें हैं उसको सुनकर आप भी भावुक हुए, हम भी भावुक हो रहे हैं। और उम्मीद यही है कि कम से कम चीज़ें सामने आए और जो लोग आस में बैठे हैं, जिन जिन्होंने अपने घर के दिए खोए हैं, उनको आ, एक सहारा मिले कम से कम रिपोर्ट आने के बाद। खैर आगे बढ़ते हैं सर।
कांग्रेस पार्टी के ही कई नेताओं पर शक था, नॉर-, नार्को टेस्ट कराने की बात थी, इस चीज़ को आप मानते हैं कि ऐसी होनी चाहिए?
नहीं कराएं, मैं तो यही कहता हूं कि जांच तो आगे बढ़े, उसके बाद जिसका भी टेस्ट कराना है, जिसका भी कराना है, सब कराना चाहिए।
अब चलिए, अब इन सब चीज़ों को छोड़कर थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं सर। राजनीति में आप आए, इतने तीन साल, अभी तीसरा टर्म है आपका, कितना परिवर्तन देखते हैं आप अपने समय में? एक पूरा पटेल समाज से ही या खरसिया में अभी तक आते रहे हैं, अभी कितना परिवर्तन आया? पहले कैसा था खरसिया, हम चूँकि गए हैं आपके एरिया में, कितना बदलाव आया है अभी?
नहीं, बदलाव तो बहुत आया है। <clears throat> देखिए, अभी पिछले कार्यकाल की मैं बात करूं तो दो ओवरब्रिज बन के तैयार हैं। एक ओवरब्रिज का टेंडर खुला है अभी पंद्रह दिन पहले, वो भी बन के तैयार है, और एक ओवरब्रिज पे भूमि अधिग्रहण का काम चल रहा है। तो मेरी तो ये प्लानिंग थी कि मैं अपने क्षेत्र में सारे रेलवे ट्रैक को लोगों के असुविधा से ख़त्म कर दूं।
हाँ, हमने ये, ये देखी है सर, वहाँ पे जैसे जाओ तो लंबे फाटक पर खड़े रहना पड़ता है, ये समस्या है।
हाँ, बहुत बहुत असुविधा थी।
जी।
हमारे यहाँ मान नदी काटता है हमारे पूरे विधानसभा को। अब ऐसा कोई छोर नहीं है जहाँ पुलिया ना हो। सर्वाधिक संख्या में हमारे यहाँ सब स्टेशन है, किसी भी विधानसभा को आप जोड़ लीजिए, किसी भी विधानसभा को आप किसी भी विधानसभा से कंपेयर करेंगे तो सर्वाधिक सब स्टेशन की संख्या हमारे विधानसभा में है। आप देख लीजिए कि कॉलेजों की संख्या हमारे यहाँ पाँच है जो सरकारी है, जो आईटीआई है, आपका कृषि कॉलेज है, ये अभी हमारी फार्मेसी कॉलेज खोलने की वहाँ प्लानिंग थी, क्योंकि अब सरकार बदल गया तो इसलिए प्लानिंग ही बोल सकते हैं। तो इस तरह से आ, हम लोगों ने आ, काम किया वहाँ और क्षेत्र में सुविधा बढ़ाने का काम किया। अब देखिए उसका लाभ हमें इस चुनाव में भी मिला, लोगों ने उसको सराहा।
वहाँ पे अगर बात करें संभावनाओं की, कोई कमी नहीं है सर, इंडस्ट्रियल सेक्टर आगे से लगा हुआ है रायगढ़ से। हमने जो एक समस्या वहाँ पे देखी ना, शायद आप भी इस चीज़ को नोटिस किए होंगे कि कुछ गांव में जब हम लोग गए तो सड़कों की हालत बहुत ख़राब थी, बहुत गड्ढे थे सड़कों में। इसको लेकर क्या प्रयास किया आपने?
देखिए, आप 2018 से पहले लगभग रोड की हालत ऐसी ही थी सब जगह।
तो हम लोगों ने प्लानिंग से काम शुरू किया और काफ़ी काफ़ी जगह ठीक कर लिया, लेकिन कुछ बच गए हैं अभी भी। अब उसको धीरे धीरे करके प्रयास करके उनको भी हम लोग ठीक कर।
जी राज्य की बात पर आते हैं सर, आप उच्च शिक्षा मंत्री रहे, खेल मंत्री रहे, विज्ञान प्रौद्योगिकी मंत्री रहे। युवाओं का एक सबसे बड़ा जो कहना चाहिए जो केंद्र आपने संभाला कि पूरे युवाओं को किस ढंग से लेना है, किन किन चुनौतियों को आपने देखी उस समय जब आप मंत्री के रूप में थे और क्या कुछ समाधान आप कर पाए छत्तीसगढ़ के लिए?
देखिए, खेल विभाग में आपको मैं बताता हूँ कि इंफ्रास्ट्रक्चर के हिसाब से तो बहुत काम हुए थे यहाँ, वो मैं उसको डिनाई नहीं करता हूँ, लेकिन खिलाड़ियों के लिए कुछ काम नहीं हुआ था। खिलाड़ियों के लिए किसी तरह का कोई एकेडमीज नहीं थे। दो एकेडमीज थे लेकिन वो भी बंद थे। हमने पिछले पाँच साल में लगभग सत्ताईस नए एकेडमीज खोले हैं, डे बोर्डिंग और बोर्डिंग को मिलाकर सत्ताईस नए एकेडमीज, जिसमें अलग-अलग तरीके से खेलों का प्रशिक्षण, खिलाड़ियों को वहाँ आना, खिलाड़ियों को वहाँ प्रशिक्षित करना, ताकि हमारा आगे जाकर खेल मेडल में भी तो हम हमारा नाम आए। कभी भी मेडल में हम लोग पीछे ही रहे। इस तरह से ये खेल विभाग में हमने अपने पाँच साल में प्लानिंग करके इसको सत्ताईस नए एकेडमी, कहाँ दो और कहाँ सत्ताईस, आज हमने जब छोड़ा तो सत्ताईस एकेडमी संचालित हैं पूरे छत्तीसगढ़ में।
मेडल के मामले में अगर देखें ना तो छत्तीसगढ़ पीछे ही अब थोड़ा सा बढ़ेगा ऐसी उम्मीद है, बढ़ना चाहिए भी। हरियाणा, पंजाब, इन्होंने बहुत मेहनत की है और यहाँ की इंफ्रास्ट्रक्चर, चाहे यहाँ के हर गांव में चले जाइए कोई ना कोई खिलाड़ी आपको मिलेगा ही मिलेगा।
बोल रहा हूँ
ये वातावरण क्या छत्तीसगढ़ में पैदा कर सकते हैं?
वो एकेडमीज के जरिए ही तो होगा। जब वो प्रशिक्षित होकर जाएंगे, चार लोगों को और सिखाएंगे, नए लड़के और आएंगे उत्साहित होकर, तो टैलेंट यहीं से तो पता चलेगा। अब जब कोच देखेगा कि भाई कौन खिलाड़ी में ज़्यादा टैलेंट है, उसको फिर ऊपर लेके आएंगे उसको। तो ये एक वातावरण बनाने के लिए, खेल के लिए हमने ये काम किया। इसी तरह से उच्च शिक्षा में हमने कई नए कॉलेज खोले, लगभग छिहत्तर नए कॉलेज खेले खोले हमने पिछले पाँच साल में। उसी तरह से हमारा जी ई आर बढ़ा, हमको अठारह में ये छोड़ के गए थे, हम उसको बाईस लेके चले गए। इसी तरह से आ, जो एडमिशन्स की संख्या है उसको हमने एक लाख ऊपर बढ़ाया। पाँच साल में एक लाख नए स्टूडेंट की भर्ती ज़्यादा होने लग गई, जो पहले लगभग तीन लाख हुआ करता था उसको हमने बढ़ाकर, सॉरी दो लाख हुआ करता था, उसको बढ़ाकर हमने तीन लाख के ऊपर किया।
लेकिन इसी पर एक सवाल आ जाता है सर, स्टूडेंट की तादाद तो चले बढ़े, लेकिन शिक्षकों की उतनी संख्या नहीं है।
नहीं, भर्ती किया ना हमने, चौदह सौ लगभग नए सहायक प्राध्यापक की भर्ती की, हमने ग्रंथपाल की भर्ती की, हमने खेल अधिकारियों की भर्ती की। ये भर्तियां तो की हैं हमने,
की है, लेकिन गुणवत्ता की बात आती है तो छत
नहीं, ये पीएससी से हुआ है, ये हमने परीक्षा नहीं ली है, ये आयोग ने लिया है।
हम्म।
और आ, आ, इसमें जो जो टैलेंट बाहर निकल के आया, जो सहायक प्राध्यापक का एग्ज़ाम पास करके आया, उसी का सिलेक्शन हुआ है।
जी, गुणवत्ता लगता है सुधार हुई है छत्तीसगढ़ शिक्षा व्यवस्था में।
हाँ, बिल्कुल हुआ है, कई जगह हुआ है। आप किसी कॉलेज में जाइए, जो संख्या हमको छोड़ के गए थे ये लोग, उससे हमने बढ़ाया है शिक्षकों की संख्या।
जी, शिक्षा के मामले में अगर देखा जाए छत्तीसगढ़ में बहुत से कॉलेज हैं सर, कई कई विश्वविद्यालय, लेकिन उसके यूजीसी की जो रैंकिंग आती है नैक, उसमें देखा जाए तो अभी भी
आपको आप नहीं, आपने आप आप मैं उसको बताता हूँ आपको। आपको पता है जब ये लोग छोड़ के गए थे तो कितने नैक से एग्रीगेटेड थे कॉलेज?
आप बेहतर बता पाएंगे।
ये सिर्फ 40 कॉलेज थे जो नैक से एग्रीगेटेड थे, ठीक है। अभी कितने हैं? 200। हमने 47 को बढ़ाकर 200 कॉलेजों को नैक से एग्रीगेटेड किया। अभी आप रैंकिंग की बात कर रहे थे, रैंकिंग में आप शायद आपको ध्यान नहीं होगा कि जो पिछले छः महीने पहले जब रैंकिंग आई 100 कॉलेजों की, उसमें हमारे यहाँ के दो कॉलेज थे, राघवेंद्र इंजीनियरिंग कॉलेज और बिलासा कॉलेज। दो कॉलेज हमारे टॉप हंड्रेड में पूरे ऑल ओवर इंडिया का जब रैंकिंग हुआ तो एक तो कॉलेज टॉप ट्वेंटी में था और एक टॉप फिफ्टी में था, पहले नहीं आते थे। तो गुणवत्ता में कहीं ना कहीं सुधार हुआ है, इसीलिए ये कॉलेज आए हैं। दूसरी बात, नैक से एग्रीगेटेड नहीं हुआ करते थे, आज सारे कॉलेज नैक से एग्रीगेटेड हैं। हमारा जो नेक्स्ट फेज होना था, नेक्स्ट फेज ये था कि जो सी ग्रेड है उनको बी ग्रेड में ले जाना, जो बी ग्रेड है उनको ए ग्रेड में ले जाना, और जो ए ग्रेड है उनको ए प्लस में ले जाना। ये हमारा नेक्स्ट फेज होना था। अब नई सरकार है, वो उसको किस दिशा में ले जाते हैं, क्योंकि जब ये छोड़ के गए थे तो सिर्फ 40 कॉलेज और हम छोड़े हैं 200 कॉलेज के साथ।
कितना बेहतर और करने का प्लान था अगर ये टर्म आप लोगों को मिलता तो आपने तो बताई अपनी उपलब्धि इन पाँच सालों की, लेकिन इसमें और क्या कुछ अपडेट आप करने के प्रयास करते हैं?
मैं तो वही, मैं तो कॉलेज के क्वालिटी पे ही फोकस करता। हम लोगों ने कॉलेज में सफाई के ऊपर बहुत ध्यान दिया, सारे प्रिंसिपलों को साथ एक कंपटीशन की भावना पैदा की कि कौन सफाई ज़्यादा रखेगा, कौन अपने कॉलेज को सुंदर दिखा सकता है। और आप देखिए आज रायपुर का एक कॉलेज है, आप उसको चले जाएं तो आपको ऐसा लगेगा कि आप ऐसे जगह में आए हैं जैसे कोई जंगल है। मतलब इतने खूबसूरती से उन्होंने पेड़ों का बनाया है कि आपको लगेगा कि आप कोई कॉलेज में नहीं है, किसी टूरिस्ट प्लेस में है।
तो ऐसे कई हम लोगों ने इनिशिएटिव लिया था जिसका फ़ायदा हमको मिला। ये ज़रूर है कि हम प्रचारित नहीं किए उसको बहुत ज़्यादा, क्योंकि नैक से एग्रीगेशन होना एक बड़ी बात थी। छत्तीसगढ़ नैक के इसमें पिछले छः महीने पहले टॉप पोजीशन पे था। नैक ने ट्वीट किया छत्तीसगढ़ टॉप है नैक एग्रीडेशन करने में, आपको पता ही है।
ये, ये बात ठीक है, लेकिन एक जो कमी मैं देखता हूँ सर, शायद आप इसको माने ना माने, लेकिन आज भी आप इन्फो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सेक्टर से जुड़े रहे, आप वहाँ पे जॉब भी किए हैं, लगता है छत्तीसगढ़ में जो आज के युवा हैं इस चीज़ को अडॉप्ट कर रहे हैं कि हमें इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में आगे जानी है, या फिर सरकार उस तरह का वातावरण बना रही है युवाओं के लिए कि अब आईटी सेक्टर को बढ़ावा देना चाहिए, विज्ञान प्रौद्योगिकी को बढ़ावा देना चाहिए आपके समय में?
हाँ, नहीं, ये बिल्कुल मैं कहूँगा कि आने वाले समय में जो रोबोटिक्स और एआई का फील्ड है वो बहुत इम्पोर्टेंट पार्ट होगा।
हम्म, जी।
आपको मैं बताऊंगा, हम लोग फिर वही मैं बताता हूँ, प्रचारित नहीं कर पाए। टाटा के साथ हमारा एमओयू साइन हुआ था, अब उसको ये लोग बढ़ाते हैं कि नहीं बढ़ाते ये मैं अभी कंफर्म नहीं कह सकता, लेकिन टाटा के साथ हमारा एमओयू साइन हुआ था जिसमें हमारे 36 आईआईटी पे हम नए टेक्नोलॉजी को लाने वाले थे, नए ट्रेड खोलने वाले थे, जो आज के और वर्ल्ड लेवल पे उसको टाटा उन टेक्नोलॉजी को हमारे यहाँ लाता और उसका इंफ्रास्ट्रक्चर का पार्ट गवर्नमेंट डेवलप करती, लेकिन मशीनरी सब टाटा से आता और उस जगह से जो लड़के पास आउट होते उनको टाटा एब्जॉर्व करता।
हम्म।
ठीक है, तो ये हमारी एमओयू साइन हुई थी, इसमें काम शुरू हो गया था, फंड एलोकेट हो गया था। अब नई सरकार उस दिशा में क्या करती है ये देखने की बात है। तो वो जो नया क्षेत्र आपने कहा है उसमें एआई और रोबोटिक्स पे हमारा स्पेशल फोकस था, उस क्षेत्र में हम आगे बढ़ाने वाले थे।
हम्म। जी। लेकिन इस फील्ड में ज़्यादातर देखा जाए तो विदेशी कंपनियां ही अभी विश्व में ज़्यादा प्रसिद्ध हैं, तो क्या इन्वेस्टमेंट यहाँ आनी चाहिए थी जो फॉरेन आपने नहीं, मैं समझ रहा हूँ सर, लेकिन जो टाटा की बात की, अभी बहुत सारे जैसे चिप की कंपनियां हैं, सिलिकॉन जो चिप बनाते हैं, तो कहीं कहीं पे देखते हैं हम इसको सिलिकॉन वैली के नाम से जाना जाता है बेंगलोर को, तो क्या हम छत्तीसगढ़ के किसी ऐसे शहर को?
हाँ, लेकिन हमारे पास ये तो वही तो इन्वेस्टमेंट है, आप नहीं समझे शायद। नहीं देखिए, आईटी क्षेत्र में मैं काम किया हूँ, मैं उसको बहुत नज़दीक से देखा हूँ। They are in saturation right now, the in all over India वो एक सैचुरेशन पे पहुंच गए हैं। Now they don't want to expand. ठीक है, अगर वो एक्सपैंड एक्सपेंडेशन का सोचते हैं तो Chhattisgarh will be a very good destination.
लेकिन अभी एक्सपेंशन का वो लोग नहीं सोच रहे हैं क्योंकि सैचुरेशन पे पहुंच गए हैं, उनका लोकेशन उनका हो गया है। एंड सर्विस सेक्टर हमारा as a overall India economy के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बताऊंगा कि service sector is almost saturated ना, उसमें बहुत स्कोप नहीं है आगे बढ़ाने का। सर्विस सेक्टर में एक टाइम था जब हमारी इकोनॉमी ओपन हुई तो सैटेलाइट लेवल पे, टीवी लेवल पे हमारा सर, ये सर्विस सेक्टर है, इंटरनेट, ये सब बहुत तेज़ी से एक्सपेंशन हुआ, मोबाइल, टेलीकम्युनिकेशन, ये सारी चीज़ें बढ़ी। अब हमें एक इंडिया के लेवल पे मैन्युफैक्चरिंग क्षेत्र को आगे बढ़ाने की ज़रूरत है, क्योंकि नेक्स्ट डेकेड जो मैं देख रहा हूँ और डेकेड और टू डेकेड, हमारा सर्विस सेक्टर ऑलमोस्ट हमको दो डेकेड खींच लिया। अब हमारा जो नेक्स्ट टू डेकेड होगा, मुझे ऐसा लगता है, ये मेरी सोच है क्योंकि मैं उस पोजीशन पे नहीं हूँ कि मैं ये सब चीज़ को देख सकूँ, लेकिन मेरी ये सोच है कि नेक्स्ट टू डेकेड हमारा मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर ही आगे बढ़ाएगा हमको। जो seven, seven and half, eight जो जीडीपी ग्रोथ रेट हम लोग सोच रहे हैं for for India, for Bharat, वो शायद अब हमको मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर दे सकता है। सर्विस सेक्टर का एक सैचुरेशन हो गया है।
लगता है संभावनाएं भविष्य में बनेंगी यहाँ पे छत्तीसगढ़ में, बन सकती है। जी, बात करते हैं सर आपके अभी जो हार हुई है उस पर कहाँ चूक हो गई?
देखिए, चूक तो हुई है, ये कंफर्म है, तभी तो हारे हैं। और चूक ऐसा नहीं है कि कोई एक रीजन है, चूक ऐसा है कि जो हमको समझ में आ रहा है कि हर रीजन में, हर क्षेत्र में अलग-अलग कारण ने काम किया है। रायपुर में कुछ अलग कारण था, बस्तर में कुछ अलग कारण था, सरगुजा में कुछ अलग कारण था, मैदानी इलाके में कुछ अलग कारण था।
ये कारण अभी आप लोगों को पता, पहले भांप नहीं पाए क्या आप लोग?
नहीं भाप पाए, ये बात सही है, सच्चाई है। हम लोगों को बिल्कुल उम्मीद नहीं थी और मुझे इस बात को बहुत ऑनेस्टी से मैं कहता हूँ कि हमें बिल्कुल नहीं लगा था कि सरकार नहीं आ रही है।
कई सारे एग्जिट पोल आए सर जिसमें से ब... और यहाँ तक सभी आ, मान ही रहे थे कि इस बार सरकार फिर से कांग्रेस पार्टी की बनेगी, लेकिन बीच में ऐसा हुआ कि आपके <laughs> सपने चकनाचूर हुए। लेकिन फिर ये, ये जो कॉन्फिडेंस और ओवर कॉन्फिडेंस के बीच का जो अंतर है, क्या इसे भांप नहीं पाई कांग्रेस, या फिर भीतर खाने ही एंटी इनकम्बेंसी चल रही इसको भांप नहीं पाई?
नहीं, देखिए, अगर एंटी इनकम्बेंसी नहीं था बोलेंगे तो, तो ये रिजल्ट नहीं आता। एंटी इनकम्बेंसी था और इन कमियों को मानना जरूरी है, तभी सुधार हो सकता है।
एंटी इनकम्बेंसी था, ये बात को मैं बिल्कुल मान मान रहा हूँ, और इस चीज़ को हम भांप नहीं पाए, ये बात को भी मानने में मुझे कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि जिस तरह से रिजल्ट आए वो सरगुजा के सारे चौदह के चौदह सीट चले जाना, बस्तर में लगभग सिर्फ चार सीट पे जीतना, रायपुर जिले के पूरे के पूरे सीट निकल जाना, एक भी सीट नहीं, रायपुर जिले की पूरी सीट हार गए हम लोग।
पिछले बार आप पूरे जीते थे। जी। हम्म। पूरी सीट।
तो ये सारी चीज़ें बताता है कि रीजन स्पेसिफिक कुछ भावनाएं थी, वो काम कर गई हैं।
वो काम कर गए हैं। लेकिन आप लोगों की भी जो कार्य प्रणाली है उसको देखकर भी थोड़ा सा लोग सोचते हैं सर, राजनीतिक विश्लेषक ये सोचते हैं, भारतीय जनता पार्टी पहले ही अगस्त में 21 उम्मीदवारों की सूची लाई, आप लोग पहली सूची लाने में इतनी देरी कर दी कि अभी पितर पक्ष चल रहा है या शुभ समय होता है नवरात्रि के समय में, ये इस बीच में आप लोगों के साथ तो खेल नहीं हो गया,
आप बोल सकते हैं, बोल सकते हैं कि आ, आ, ऐसा हुआ है बिल्कुल, आ, क्योंकि बीजेपी कहीं ना कहीं हमारी तैयारी में कुछ कमजोरी थी, इस बात को मानने में कोई हर्ज नहीं है।
उनको तैयारी करने की मौका
और बीजेपी लीड ले गई टिकट देने के मामले में, और पितर पक्ष आने के कारण हम लोग और डिले कर दिए। वो भी एक समय कम मिलना भी एक बहुत बड़ा कारण है।
जी, किसानों को रिझाने के लिए इस बार फिर से कर्ज माफ़ी का वादा आप लोगों ने खेला, लेकिन किसानों <laughs> उसको समझ नहीं पाए या फिर बीजेपी को ज़्यादा सपोर्ट मिल गया, उन्होंने पहले ही घोषणा पत्र जारी कर देते।
देखिए, मैं 21 लाख लोगों ने लोगों ने लगभग कर्ज लिया है, है ना।
हाँ वो तो है,
21 लाख में एक परिवार में चार लोगों की संख्या भी मान लूँ तो 21 इंटू फोर लगभग हो जाता है चौरासी लाख वोटर्स। अगर इतने लोग वोट किए रहते तो हम आराम से जीत गए रहते।
जी। लेकिन फिर भी आप जो बात कह रहे हैं ना पटेल जी, आ, अभी भी जैसे राजनांदगांव का ही एरिया लीजिए, डोंगरगढ़ जीत लिए, खुज्जी विधानसभा क्षेत्र, मोहला मानपुर का एरिया ले लीजिए, संजारी बालोद और इधर डोंडी लोहारा का ले लीजिए, वहाँ पर जो एक विश्लेषण के तौर पर सोचा जा रहा है ना, ये सीट भी हारती कांग्रेस पार्टी, लेकिन यहाँ पर कर्ज माफ़ी का जो वादा किया इस चक्कर में जीती है। क्या आप मानते हैं कि कर्ज माफ़ी का जो वादा आप लोगों ने किया उसके कारण जो 35 सीटें आई वो आई नहीं, तो इससे भी ज़्यादा दुर्गति होने वाली थी?
नहीं, इतनी बुरी स्थिति नहीं थी, इतनी बुरी स्थिति नहीं थी। आपको ज़रूर ऐसा लग रहा होगा, लेकिन ऐसी स्थिति नहीं थी।
जी। महिलाओं के लिए जो घोषणा की महतारी वंदन योजना, चौवन लाख फॉर्म उन्होंने भरवाए, क्या उसको समझ उस वो तो चलिए आंकड़ा ही है, लेकिन क्या कांग्रेस पार्टी समझने में इसको देर कर दी कि हमें भी ला लेना चाहिए तो पहले ही अपने घोषणा पत्र में जारी कर देना।
कोई चौवन बोल रहा है, कोई साठ बोल रहा है, कोई सत्तर बोल रहा है।
घोषणा पत्र जारी करने के बाद आप लोग पंद्रह हज़ार की बात करें।
अब बिल्कुल बिल्कुल वहाँ हमारे से देरी हुई है। महतारी वंदन योजना का इतना असर होगा ये भापने में हम लोग कहीं ना कहीं पीछे रहे, बिल्कुल सही बात है। और महतारी वंदन योजना का असर तो हुआ है।
हुआ है, मानते हैं आप इस चीज़ को, लेकिन फिर अब जब चुनाव हुए तो उस समय उथल पुथल चली कि अब प्रदेश में अब चल भारतीय जनता पार्टी की सरकार तो बन गई, नेता प्रतिपक्ष कौन रहेगा? दिल्ली गए थे आप, क्या बात हुई वहाँ?
नहीं, दिल्ली तो मैं
कई कई <coughs> मीडिया चैनल से ये दिखा रहे थे कि नेता प्रतिपक्ष Umesh Patel होंगे।
नहीं, देखिए मीडिया क्या दिखाता है इसके ऊपर मैं कुछ
नहीं, आपसे मुलाकात आज हुई है तो आप ही से हम जान लेते हैं फिर।
हाँ मतलब मैं उस पर कुछ टिप्पणी नहीं कर सकता, लेकिन मैं ये है, मैं दिल्ली गया था समीक्षा बैठक में। दिल्ली के हमारे नेताओं ने समीक्षा बैठक के लिए मुझे बुलाया था, मैं उसमें दिल्ली गया था। मैं वहाँ से आने के बाद कभी दिल्ली नहीं गया। नेता प्रतिपक्ष हमारे बने हैं, बहुत ही वरिष्ठ नेता हैं हमारे चरणदास महंत जी, कई बार के सांसद रहे हैं, कई बार के विधायक रहे हैं, मंत्री रहे हैं, अध्यक्ष रहे हैं और अब नेता प्रतिपक्ष हैं। तो उनकी वरिष्ठता को देखते हुए तो उन्हें बनाया गया है, वो बहुत ही स्वागत योग्य बात है।
स्वागत योग्य बात है, लेकिन आ, जैसा कि अब चुनाव के बाद में अब वातावरण बदला है सर, कौन से वो मुद्दे रहेंगे जिनको लेकर आप सदन में गरजने की कोशिश करेंगे?
देखिए, विपक्ष का काम है सरकार की त्रुटियों पे हमला करना।
हम्म क्या लगता है कि भाजपा जितने घोषणा में लाई है योजनाओं को पूरा कर पाएगी इन पाँच सालों में?
नहीं नहीं, कभी नहीं।
क्यों ऐसा लगता है? कौन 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 सी वो योजनाएं जिनको पूरा नहीं कर सकती? आप तो मंत्री रहे हैं, बता सकते हैं।
नहीं, उनको बजट बजट एलोकेट नहीं, बजट अलाउ नहीं करेगा उनको सारी चीज़ें करने में।
उन्होंने कहा कि आप लोगों ने ज़्यादा कर्ज ले लिया है, हमारे हमें भार पड़ेगा।
नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए, कर्ज का जो, जैसे आप समझिए कि आपकी आमदनी पहले दस रुपए थी और आपका कर्ज था एक रुपए का, ठीक है। अब आपकी आमदनी सौ रुपए है, आपका कर्ज दस रुपए हो गया, तो क्या अनुपात बदला? अनुपात उतना ही है, परसेंटेज उतना ही है। पहले दस रुपए में एक रुपए था, अभी सौ रुपए में दस रुपए है। लेकिन आप अगर उसको ये बोलेंगे कि पहले कर्ज एक रुपए था, आपने दस रुपए कर दिया, तो लगेगा ऐसा, अरे बाप रे कितना कर्ज ले लिया, यही लगेगा ना। अनुपात में बहुत अंतर नहीं आया है, लेकिन मेरा ये मानना है कि इकतीस सौ रुपये इक्कीस कुंटल में, मैं एक आंकड़ा बताता हूं आपको, आप समझिएगा।
21 क्विंटल में अगर धान खरीदी करते हैं तो लगभग एक लाख सैंतीस हजार मैट्रिक टन इनका खरीदी होगा। एक करोड़, एक करोड़ सैंतीस लाख मैट्रिक टन। अब इस, इस पोजीशन पे जो डिफ मार्केट से ये लोग लोन लेंगे, समर्थन मूल्य केंद्र सरकार देगा, लेकिन जो अंतर की राशि है वो इनको देना पड़ेगा, जो लगभग एक हज़ार रुपये के आसपास पड़ता है। इस कैलकुलेशन से आपको लगभग पंद्रह हजार करोड़ मोटा मोटी इसमें लगेगा। आपके दो तीन हजार करोड़ रुपए आपके ट्रांसपोर्टिंग और मिलिंग और इसमें लगेगा, तो अट्ठारह हजार करोड़ ये लगे। एक करोड़ माताएं और बहनें हैं जिनकी जो शादीशुदा हैं, उसका भी आंकड़ा बता दूं।
बता दीजिए।
तीन करोड़ टोटल जनसंख्या, तीन करोड़ छत्तीसगढ़ की टोटल जनसंख्या, आधी आबादी मतलब डेढ़ करोड़। एक साल से लेके बीस साल तक के जो महिलाएं हैं उनको आप मान लीजिए अविवाहित, इक्कीस साल से साठ साल की उम्र को मान लीजिए विवाहित। इसका अनुपात होता है एक दशमलव तीन, एक अनुपात तीन। अब एक करोड़ डेढ़ करोड़ को एक अनुपात तीन से डिवाइड करिए, एक करोड़ हो जाएंगे विवाहित और पचास लाख हो जाएंगे अविवाहित। तो लगभग एक करोड़ महिला, एक करोड़ महिला को साल भर में अगर आप बारह, बारह हजार रुपये देंगे, ठीक है, तो एक करोड़ का हो जाता है बारह हजार करोड़। अठारह हजार करोड़ धान खरीदी का, बारह हजार करोड़ इसका, लगभग हो जाता है ये तीस करोड़, तीस हजार करोड़ हो गया। तीस हजार करोड़ से आप चले जाइए, स्थापना व्यय आपका लगभग पैंतालीस से पचास हजार करोड़, तो दोनों को मिलाएंगे तो कितना हो गया, पचहत्तर हजार से अस्सी हजार करोड़। अस्सी हजार करोड़ में फिर आप, आपकी योजना है पेंशन देने की योजना, वो लगभग सात हजार करोड़ के आसपास हो जाएगा। फिर आपकी बिजली बिल हाफ योजना, वो चार हजार करोड़।
बिजली बिल हाफ योजना की आपने बात कही, अब कह, कह रहे हैं कि अब बिजली बिल हाफ वाले ये जो कांग्रेस लेकर आई थी ये नहीं होगा, उसको बंद करेंगे।
इसका तो प्रश्न हमने विधानसभा में पूछा, माननीय मुख्यमंत्री ने कोई जवाब नहीं दिया इस पर।
क्या लगता है करना चाहिए नहीं करना चाहिए?
करना चाहिए। चवालीस लाख परिवारों को इससे सीधा फायदा हुआ, चवालीस लाख परिवारों को इसको सीधा फायदा हुआ, तो मुझे लगता है कि बहुत अमाउंट नहीं है चार हजार करोड़।
हम्म, करना चाहिए। लेकिन फिर भी अब वही उसी बात पर फिर आता हूँ सर, चुनाव के समय पहले ही कहा जा रहा था कि अच्छा बता, बता दीजिए।
नहीं, एक मिनट में बजट को बताता हूँ। तो ये अस्सी हजार से नब्बे हजार करोड़ ये हो गए आपके।
हाँ,
लगभग एक लाख, एक लाख का बजट पिछले बार था, इस बार वो एक लाख दस हजार हो जाएगा। तो बचा कहाँ आपके पास पैसा? तो इसलिए ये वादे, वादों को बहुत ज़्यादा पूरा कर पाएंगे ऐसा लगता नहीं है।
लगता नहीं है। लेकिन उसी बात पर फिर आता हूँ चुनाव के समय। चुनाव के समय में ही कुछ नेता ये कह रहे थे कि बहुत से सीटों पर कमज़ोर प्रत्याशी जानबूझकर उतारे गए हैं कांग्रेस पार्टी को हराने के लिए और बीजेपी को फ़ायदा दिलाने के लिए। और उसके बाद में जब रिज़ल्ट आया तो बातें फिर से एक बार लोगों के मन में चलने लगी कि सच में ऐसा हुआ, सरगुजा संभाग के सभी सीट हार गए आप लोग। लगता है कि भीतर खाने के नहीं लगता।
नहीं, मुझे ऐसा नहीं लगता है।
लेकिन अब चुनाव के हम्म
त्रुटियां हो सकती हैं, त्रुटियां हो सकती हैं, समझ का फ़र्क हो सकता है, लेकिन किसी की नीयत ऐसे नहीं थी कि कांग्रेस को हार जाए इसलिए इनको गलतियां हो सकती हैं, समझने में गलतियां हो सकती हैं।
हम्म जी, अभी चुनाव के अब रिजल्ट आ चुके हैं, भले ही कांग्रेस हार गई लेकिन यहाँ के नेता अब इस्तीफा देते जा रहे हैं, क्यों ऐसा?
आ, कुछ नेताएं ने इस्तीफा दिया है और वो एक टाइम बीइंग का ऐसा फ़र्क है, वो ठीक हो कर लेंगे उनसे बात करके।
ठीक कर लेंगे। लोकसभा की तैयारी कैसी है?
लोकसभा की तैयारी करनी पड़ेगी अच्छी, क्योंकि हाँ।
अच्छी करनी पड़ेगी, सबक मिल गई है यहाँ से,
नहीं, सबक भी, और दूसरा लोकसभा में आ, कई अलग मुद्दों पे वोटिंग हो जाती है, तो मुझे लगता है कि बहुत बड़ा चैलेंज है कांग्रेस के पास और कांग्रेस को जीतने के लिए बहुत मेहनत करनी।
बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। अब यहाँ पे एक मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ सर, राष्ट्रीय नेतृत्व की जब बात आती है तो भारतीय जनता पार्टी हमेशा से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का फेस आगे कर देती है। आप लोग राहुल गांधी को उतना प्रमोट कैसे नहीं कर पा रहे हैं? लोग समझ क्यों नहीं पा रहे हैं उनके फेस को?
नहीं, ऐसा नहीं है। राहुल गांधी जी ने यात्राएं चालू की हैं, भारत जोड़ो यात्रा, उसका बहुत फ़र्क पड़ा है और उनका फेज़ टू भी आएगा बहुत जल्दी, तो मुझे लगता है कि उस सबका प्रभाव तो पड़ेगा।
प्रभाव पड़ेगा। आप किन से प्रभावित हैं नेताओं में?
मैं तो, मेरे लिए तो आइडल मेरे पिताजी हैं, मैं उनको आइडलाइज़ करता हूँ और आ, मुझे ऐसा लगता है कि जितना प्यार उन्होंने आ, लोगों से लिया, जितना प्यार उन्होंने दिया, आ, जितने वो लोगों के नेता बन पाए, अगर उसका 10 परसेंट पंद्रह परसेंट भी हम लोग अचीव कर पाएँ तो बहुत है।
कोई सीख जो आपको आपके पिताजी ने दी दी हो?
हाँ, एक बार उन्होंने कहा था, आ, मुझे याद है हम लोग खाना खा रहे थे, तब एक बार उन्होंने कहा था कि कुछ भी करना लेकिन किसी के आत्मसम्मान को ठेस मत पहुंचाना, ये बात उन्होंने कहा था। वो मुझे लगता है कि आ, बहुत बहुत ही अच्छा पॉइंट है।
और भाई ने? जी, आत्मसम्मान को ठेस। और भाई ने कोई सीख दिया हो, छोटे भाई हो, ये ऐसा रहना ऐसा रहना।
अरे बड़े भाई का तो बहुत अलग ही ये रहा।
जी।
आ, मैं तो बहुत मार खाया हूँ उससे, बहुत मार खाया हूँ।
<laughs>
खासकर स्कूल में मैं आ, बहुत गलतियां करता था, बहुत मार खाया हूँ
किस लिए मार खाते थे, पढ़ाई के मामले में या फिर बदमाशी कर देते थे?
पढ़ाई के में भी, बदमाशी में भी, बहुत सारे हरकतें। तो पिताजी को कभी कंप्लेन नहीं गया, वो, वो भाई तक ही सीमित रहा।
अच्छा, फ्रैंक थे आप?
हाँ, फ्रैंक था, मार भी खाया, <laughs> डरता भी था।
<laughs> लेकिन आहत उस समय ज़रूर हुए होंगे सर, जब आप पुरानी यादें आज भी करते होंगे तो लगता होगा। माता जी भी चिंतित रहती होंगी। अभी हाल ही में आपके गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ, हाँ, आप ही के साथ जो चल रही कतार में गाड़ी है उसे, तो चिंतित नहीं होती माता जी कि कैसे बेटा, कै चिंताएं तो होंगी ही, क्योंकि इतने दो लोगों को खोना, उसके बाद में आप घर को संभाल रहे हैं। घर में जब आते हैं कैसे लेट हो गया, क्यों, वैसे फ़ोन लगा के पूछते हैं,
हाँ, होता है। हाँ, होता है।
क्या कहते हैं?
नहीं, कभी-कभी देखिए, जब भी मैं नंदेली में रहता हूँ तो मैं कितना भी लेट आऊँ, माँ के कमरे में जाके उनको बताता हूँ कि मैं आ गया हूँ करके। नहीं तो कभी नहीं बता पाऊँ तो शायद उनको रात भर ये होता है।
पत्नी चिंतित होती हैं। और
हाँ, होती है
ये <coughs> क्योंकि सार्वजनिक जीवन में जब आप हैं तो आपके ये जो पक्ष है, लोग कई कमियां निकालते हैं, और जब आप एक नौकरी में रहते हैं उसमें कमियां दिखती नहीं से।
ना, बहुत अलग है।
हम्म।
Here you are to जज बाय एवरीबडी, मतलब यहाँ आपको सब लोग जज करेंगे, आप कैसे बैठे हैं, कैसे खा रहे हैं, क्या कपड़े पहने हैं, यहाँ तक भी जजमेंट होता है।
हम्म। जी।
हर आपकी बात का जजमेंट होता है। तो एक टफ जॉब है।
अभी अगर बात करें सर, यहाँ पर छत्तीसगढ़ में ऐसा माहौल नहीं था हिंदू मुस्लिम वाला, लेकिन अभी के जो परिप्रेक्ष्य में देखा जाए कुछ हिस्सों में, आप समझ रहे होंगे किस हिस्से की मैं बात कर रहा हूँ, हिंदू मुस्लिम का जो एंगल दिया, क्या इस कारण भारतीय जनता पार्टी यहाँ पर आई? आपके बहुत सारे मंत्री हार गए, केवल आप मंत्री जीते, अनिला भेंडिया जी जीती, और मुझे ध्यान नहीं आ रहा है एक और हैं, कव-, कवासी लखमा जी कोंटा से, नौ मंत्री हार गए।
कवासी।
मानते हैं इस फैक्टर को कि यहाँ पर अब धीरे-धीरे ये जो सामुदायिक चीज़ें हैं वो बढ़ रही हैं?
बढ़ाया गया इसको, बढ़ाया गया। और कुछ समझिए ये कि दो, दो, दो तीन ऐसी घटनाएं हुई जिसको ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के दिखाया गया, और गलतियां हमारे से भी हुई हैं उसमें कुछ।
आप तो स्वीकार कर ही रहे हैं सर, गलतियां हैं, हुई हैं, लेकिन फिर भी आप जो भी वर्तमान में सरकार हैं उनसे क्या अपेक्षा करेंगे कि सरकार की आपके समय की कौन-कौन सी योजनाएं हैं? क्योंकि हर सरकार का एक नियम रहता है कि इनका ये योजना बंद कर देते हैं, अच्छी नहीं है, तो कौन-कौन सी वो चीज़ें हैं जिनको चालू रखनी चाहिए लोगों के बढ़िए के?
मैं देखिए <clears throat> देखिए हाँ, मैं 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 आपको यही कहूँगा कि भूपेश बघेल जी की लोग एक बात पे ज़रूर तारीफ़ करते हैं कि किसानों को उन्होंने मजबूत किया, छत्तीसगढ़ के लोगों को आर्थिक रूप से सुदृढ़ किया।
उसको वो ज़रूर करें। बिजली बिल हाफ योजना जो चलाई गई थी उसमें 40 लाख परिवार सीधे प्रभावित है, हर व्यक्ति उससे प्रभावित है। उस योजना को ज़रूर वो चालू रखें। और अगर उनको कहीं कुछ किसी चीज़ में लग रहा है जांच करने की आवश्यकता, बिल्कुल फ्री है, वो जांच कराएं। क्योंकि हम तो, हम तो इस बात को कहते आ रहे हैं कि जांच कराइए। इससे एक चीज़ तो स्पष्ट होगा कि जो लोग आरोप लगाए वो भी गलत है।
जी, आप कॉन्फिडेंट हैं?
अब मैं तो कॉन्फिडेंट हूँ।
चलिए, ये बात हम्म।
उनको जो लगता है, जिस चीज़ का लगता है, जांच कराएं,
वो तो कह के आए हैं कि पीएससी का हम जांच करवाएंगे।
बिल्कुल करें। और कुछ पूछ लीजिए।
बहुत सारी चीज़ें हुई, कोयला घोटाले में नाम आया बहुत से विधायकों का, उनका भी होना चाहिए।
बिल-, बिल्कुल कराएं, कराएं, जांच कराएं।
जी। छत्तीसगढ़ में क्या सम हाँ।
आप ये बताइए, ईडी यहाँ आई, इतना माहौल बनाई, पाँच साल रही,
हम्म।
किस नेता का अरेस्टिंग हुआ?
आप कहना चाह रहे हैं कि केंद्र सरकार एजेंसियों का गलत उपयोग कर रही है विपक्ष के लिए।
भाई आप देखिए ना, पाँच साल यहाँ के माहौल बनाई, पाँच साल यहाँ के की, महादेव ऐप पे एकदम चुनाव के समय बात आ गई।
हम्म, 508 करोड़, ये आरोप लगे।
हाँ, ये आरोप लगे ना, एक आदमी के कहने से ये आरोप आपने लगा दिया।
बाद में तो कहा गया कि मुझे जोर जबरदस्ती करके बुलवाया गया।
तो भाई अगर है जांच करें ना, कांग्रेस तैयार है, जांच करें, और जांच करने के बाद सही गलत की चीज जनता के सामने आ जाए।
तो ये चीज़ें तो हम्म।
हम तो कहते हैं कि जो आरोप लगाए हैं, मैं तो आज भी इस बात को कॉन्फिडेंटली बोलता हूं कि जो आरोप लगे हैं पिछले पाँच साल में, वो सब दूध के दूध पानी के पानी हो जाएंगे जनता के सामने।
हम्म। जी।
करें जांच। और मैं आपको एक चीज और बता देता हूं, पाँच साल ये किसी जांच को पूरा नहीं होने देंगे। पाँच साल ये आयोग बनाएंगे और पाँच के पाँच साल आयोग में ही चीजें घूमती रहेगी। आप देख लीजिए।
चलिए, पिन करके रखेंगे इस बात को आपके।
हाँ बिल्कुल।
लेकिन अब छत्तीसगढ़ की ही बात पर आते हैं सर, क्या कुछ अपॉर्चुनिटी, क्या कुछ संभावनाएं छत्तीसगढ़ में आप देखते हैं और कैसा छत्तीसगढ़ आने वाले समय में Umesh Patel जी के मन में बन रहा है?
देखिए, छत्तीसगढ़ में मुझे एक ही चीज़ का डर है कि हमारे आदिवासी भाइयों को या उन्होंने जिस विश्वास के साथ भारतीय जनता पार्टी को चुना है, लगभग आदिवासी क्षेत्रों से हम, हम पूरी तरीके से आउट हो गए।
हम्म।
मोटा-मोटी, सभी जगह नहीं लेकिन ज़्यादातर जगहों पे। हसदो बांगो में कल जिस तरह से कटाई का काम शुरू हुआ है, आलोक शुक्ला का जिस तरह से डिटेंशन हुआ, इसी तरह से मेरे को डर है बस्तर में भी ये पहाड़ अडानी को देंगे, हसदो बांगो में भी देंगे। उससे सिर्फ जंगल की कटाई नहीं होगी, उस नहर हसदो बांगो जो हमारा नहर है वो भी बुरी तरीके से प्रभावित होगा और आने वाले समय में हाथी एक बड़ा बड़ा प्रॉब्लम बन के यहाँ छत्तीसगढ़ के लोगों को परेशान करेगा। आने वाले समय में हाथी अभी तक फसल को नुकसान कर रहे हैं, आने वाले समय में मेरा डर है कि घर को भी उजाड़ेंगे, क्योंकि आप कंट्रोल नहीं कर सकते, हाथी तो हाथी है। और आ, जो ये प्रॉब्लम है ये बढ़ती चली जाएंगी।
ईवीएम का मुद्दा उठाया गया क्योंकि जिस तरह के रिजल्ट पहले दिखाए जा रहे थे एग्जिट पोल में, किसी को विश्वास नहीं था। क्या लगता है सच में ये टेम्परी टेम्परिंग जिसे कहते हैं शब्द में, ईवीएम से हो सकती है?
देखिए, ईवीएम पे बात, चूंकि मेरे पास ऐसा कोई सबूत है नहीं मेरे पास पर्सनली,
जी। हम्म।
इसलिए इस बात पे हम लोग जितना बात करते हैं कोई कॉन्क्रीट बात आती नहीं है।
हम्म।
लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि चुनाव आयोग को ये फैसला करना चाहिए, जब इस पे किसी भी तरह की शंकाएं उत्पन्न हो चुकी हैं, सही है गलत है मैं भी नहीं जानता, लेकिन शंकाएं उत्पन्न हो चुकी हैं, अगर शंका है तो क्यों बैलेट पेपर पे नहीं किया जा सकता ये चुनाव? ऐसी कौन सी बड़ी आफत आ जाएगी बैलेट पेपर से चुनाव कराने में? कहीं नहीं होगा। देखिए, किसी चीज के लिए प्रूफ करके उसको निकाल के देना एक अलग चीज है और एक कि व्यक्ति के अंदर में शंका पैदा हो जाना।
हम्म हम्म, जी।
आप अगर आज छत्तीसगढ़ में सर्वे करें, छत्तीसगढ़ में भी सर्वे करें, तो मेरा ऐसा मानना है कि बहुत सारे लोग ये बोलेंगे कि हाँ भाई ईवीएम पे हमको पूरी तरीके से विश्वास नहीं है। अविश्वास है कहना अलग चीज़ है, पूरी तरीके से विश्वास नहीं है, ये बात आएगी सामने और अगर ऐसी परिस्थिति है तो चुनाव आयोग को बैलेट से चुनाव कराना चाहिए।
जी। आएगी। जी। एक व्यक्तिगत सवाल है सर, ओपी चौधरी जी के साथ आपका रिलेशन कैसा है?
अच्छा है, मैं तो शुरू से ये कहता आया हूँ, क्योंकि जब वो कलेक्टर थे, कलेक्टर से पहले तब भी अच्छे संबंध थे, कलेक्टर थे तब भी अच्छे संबंध थे, मेरे साथ लड़े तब भी अच्छे संबंध थे, अभी दूसरे क्षेत्र से लड़े तब भी अच्छे संबंध हैं।
मिलते हैं, अभी मिले हैं चुनाव के बाद में कभी?
नहीं, विधानसभा में मिला हूँ।
मिले हैं, बातचीत कैसे होती है?
मतलब कैसे होती है क्या यार भाई, जैसे होती है वैसे होती है।
वो ऐसी होती नहीं, क्योंकि जब ज़्यादातर लोग आप लोगों को लड़ते झगड़ते वो एक गतिरोध पैदा कर देने वाली स्थिति में देखते हैं सदन में, जब सदन की कार्रवाई होती है तब निकलते होंगे कैसे?
नहीं नहीं, मैं किसी से निजी तौर पर, ये मैं हमेशा इसको मेंटेन किया हूँ, किसी से निजी तौर पर मेरी कोई दुश्मनी नहीं है।
हम्म। नहीं, दुश्मनी तो होनी नहीं चाहिए सर।
हाँ, लेकिन मैं अपने पॉइंट को विपक्ष के रूप में या जब सत्ता पक्ष में था तब अपने पॉइंट को उतने ही जोर से, पुरजोर तरीके से रखता हूँ, लेकिन किसी से मेरी कोई निजी तौर पर कोई दुश्मनी नहीं है।
हम्म। 2018 में जब चुनाव हुआ उस समय आपको डर था हार का?
हर चुनाव में रहता है, क्यों नहीं रहेगा?
हम्म हम्म।
आप चुनाव लड़ते हैं तो चुनाव में तो दो ही रिजल्ट हो सकता है, एक जीत या एक हार, तो क्यों नहीं रहेगा?
उस समय हम्म यही हार।
वो 2013 में भी था, 2018 में भी था, 2023 में भी था, क्यों नहीं रहेगा?
अच्छा, विजय जायसवाल जी को जानते हैं आप?
हाँ जानता हूँ।
आप उनसे मिलने गए थे कि इस बार चुनौती ज़्यादा है, मुझे सहयोग कीजिए, उस समय 2018 में।
अभी 2018 में हाँ गया था
हम्म। चुनौती तो थी उस समय, मतलब
कि अरे भाई, आप जब चुनाव लड़ोगे तो आप हर तरह के अपने पक्ष में लाने के लिए हर तरह से क्यों नहीं करोगे?
हम्म। बिल्कुल।
अब करना चाहिए, उसमें क्या गलत है?
हम्म। नहीं, गलत नहीं है सर, मैं पूछ रहा था आपसे।
हम्म।
चलिए खैर रैपिड फायर करते हैं सर, उसके बाद में इस शो को यहीं पे एंड करेंगे। आप फिल्में देखते हैं?
हाँ देखता हूँ।
फेवरेट फिल्म कौन सी है? बदलती रहती है वैसे, लेकिन आपने कोई फिल्म पहले देखी हो, ये लाइफ टाइम अच्छी फिल्म है जिसको देखनी चाहिए, ऐसा लोगों को सजेस्ट अगर करना चाहें।
नहीं, मैं देखिए जब मैं छोटा था तो मैं एक पिक्चर थी बॉर्डर, उसको मैं थिएटर में जाके देखा, वो उसका असर मेरे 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 पास बहुत दिनों तक रहा।
हम्म।
और आ, मतलब वो उस पिक्चर को मैंने बहुत बार देखा।
अच्छा, बॉर्डर पिक्चर। गाने कौन से पसंद है आपको?
अब ऐसा गाने तो नहीं, लेकिन वो तो समय के अनुसार होता है।
हम्म, फिल्म फेवरेट?
है?
फेवरेट?
वो एक देवानंद जी का गाना है, जिंदगी को धुएं में उड़ाता चला गया।
अच्छा, फेवरेट सिंगर?
ऐसा कोई नहीं है।
ऐसा कोई नहीं है।
हाँ, ऐसा कोई नहीं है।
Favourite actor?
वो भी ऐसा कोई नहीं है।
Favourite food?
वो भिंडी की सब्जी,
भिंडी की सब्जी किन के हाथों का अच्छा लगता है?
माँ के हाथ का।
माँ के हाथ का। और पत्नी के हाथ का कौन सा अच्छा लगता है?
पत्नी के हाथ के बहुत सारे हैं, खासकर जो गुपचुप बनाती है वो वो मुझे बहुत पसंद है।
अच्छा, घूमने में आपको फॉरेन पसंद है या अपने देश में ही कहीं जाना पसंद है?
कम घूमता हूँ मैं, मुझे घूमना बहुत, बिना काम के घूमना बहुत पसंद नहीं है।
अच्छा, कैसे जगहों पे जाना अच्छा लगता है आपको?
नेचर के पास रहना ज़्यादा पसंद है।
अच्छा, टाइम कैसे देते हैं घर वालों को?
ज़्यादातर रात का समय मिलता है उनको, दिन में तो काफ़ी व्यस्तता रहती है।
ओके, चलिए सर, बहुत बहुत धन्यवाद। कोई अच्छा सा मोटिवेशन संदेश अगर हमारे दर्शकों को कोई देना चाहें इस लास्ट मोमेंट पर।
देखिए, खासकर नौजवानों को मैं देना चाहूँगा कि आ, जीवन में परिस्थितियाँ बदलती रहती हैं, आ, जीवन में चीज़ें ऊपर और नीचे होती रहती हैं।
हम्म।
संघर्ष को नहीं छोड़ना चाहिए हमको, संघर्ष लगातार करते रहना चाहिए और जो संघर्ष करता है उसको ऊपर वाला ज़रूर देखता है और उसका इनाम ज़रूर देता है। तो मैं यही कहूँगा कि संघर्ष को जारी रखिए, संघर्षशील बनिए और ऊपर वाले पे विश्वास रखिए।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर। तो आपने सुना पूर्व मंत्री और खरसिया से वर्तमान में विधायक कांग्रेस पार्टी के Umesh Patel जी को, जिन जिनके साथ आज हमने बहुत सारी चर्चाएं की, चाहे राजनीतिक हो, पारिवारिक हो या फिर इनके निजी ज़िंदगी से जुड़ी हो। बहुत अच्छे से कुशलता से इन्होंने हमारे हर सवाल का जवाब दिया, बहुत ही बेबाकी के साथ में। बहरहाल इस खास कार्यक्रम में इतना ही। अगली बार फिर होगी आप सबसे पूरी मुलाकात, तब तक के लिए अनुमति दीजिए। नमस्कार।